शनी देव का प्रकोप जब हमारी लाइफ में आता है तो लाइफ उथल पुथल हो जाती है और ऐसा बहुत सारे लोग मानते हैं क्या सभी की धारना सही है कि शनी देव का प्रकोप बहुत ज़्यादा सफरिंग लेकर आता है तो मैरे खमरूत्रा आप सब का वेलकम करती हूँ अपने चैनल में और आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं शनी देव क्या हमारे लिए सफरिंग लेकर आते हैं या हमें विजडम देना चाहते हैं ताकि हम अपनी लाइफ में आगे बढ़ें अगर आपको लगता है कहीं न कहीं शनी देव का प्रकोप है आपके उपर या आप शनी देव की दशा या महा दशा से गुजर रहे हैं और बहुत जादा सफरिंग कर रहे हैं तो इस वीडियो को पिल्कुल भी मिस मत कीजिए क्योंकि कुछी देव बाद मैं हीलिंग भी देने जा रहे हूँ जिसमें डिवाइन की इश्वर की इन्फिनीट उर्जा से आपके लिए ये ट्रांजीशन बहुत ही स्मूध हो जाएगा शनी देव को गौड माना गया है करमास का, जस्टिस का जब भी उनकी किसी भी दशा में हम आते हैं हमारे चार्ट में ऐस्ट्रालोजिकल चार्ट में या अदवाइज ऑलसो हम हमारे उपर वो दशा आती है तो शनी देव हमें धर्म और अधर्म में अंतर सिखा रहे होते हैं सत्य क्या है असत्य क्या है वो बता रहे होते हैं उन्हें बहुत ही अच्छा टीचर कहा गया है बहुत ही अच्छा गुरु माना गया है वो हमें सफरिंग नहीं देते हैं वो सिर्फ हमें सिखा रहे होते हैं और अगर हम जो सत्य और असत्य या धरम या अधरम में जो अंतर वो हमें सिखा रहे होते हैं, अगर उसका ज्ञान हमें हो जाता है, तो suffering हमारी खतम हो जाती है, तो अब सीखना किसे है? सीखना हमें है, वो तो सिखा रहे हैं, God ये नहीं कहते कि मैं तुम्हें सफर करने गाँगा, God is always there to help us, इश्वर हमें help करते हैं, ताकि हम अपने जर्णी में, अपनी लाइफ की इस चर्णी में रोश्नी की तरफ आगे जाएं, और अगर उस रोश्नी की तरफ अंधेरे से निकल कर, अगर हम रोश्नी की तरफ जाने वाले रास्ते में, अगर हम जल्दी से प्राप्ति कर लेते हैं, तो हम अराम से रोश्नी में चले जाते हैं, अपने अंधकार को छोड़ कर, तो जब भी कोई भी चीज, चाहे आपकी thoughts है, speech है, या actions है, अगर वो सही है, सही वो आपका सत्य है, आपकी आत्मा और आत्मा से मिलता है, आत्मा के साथ हार्वनी में है, जो आप अंदर सोचते हैं, वही बोलते हैं, या करते हैं, तो जो आपकी आत्मा का उद्देश्य है, अगर उसी के अनुसार, आपके thoughts, speech और actions होते हैं, तो आप धरम के रास्ते चल रहे हैं, अब हो सकता है कि इतनी सारी layers डल गई हों, अंदकार की, कि वो difference ही नहीं पता चल रहा हों, तो इसलिए आज की ये जो healing में देने जा रहे हूं, वो आपके आखों के जो illusion, जो प्रहम की ऐसी परतों को खतम करेगी, so that Lord Shani, जो भी आपको सिखाना चाहते हैं, वो आप बिना suffering के अराम से सीख जाएं, अगें दुपारा बोलोंगे, ईश्वर कभी नहीं चाहता कि हम कर्ष्ट में रहें, पर हम बाहर की दुनिया में जो डर डराया गया है, या कुछ ब्रहम ऐसे दिये गए हैं, उसके कारण हम खुद अपनी suffering को invite करते हैं, तो अपनी इन सभी suffering को बिलकुल खतम कर देजिए, ईश्वर का हर शन धन्यवाद कीचिए और कोशिश कीचिए अपने अंतर्व, अपनी आत्मा की जो उदेश्य है, आत्मा का जो परपस है उस रास्ते पे चलने की पूरी कोशिश कीचिए, फिर देखेगा शनी देव आपको कैसे infinite blessings के साथ सब कुछ देगे, और ये तो आप जानते ही हैं, कहा जाता है ना कि साड़े साती जब खतम होती है तो शनी देव जो है भरपूर सुख संपत्ति या सम्रधी दे कर जाते हैं, तो साड़े साती खतम होने की वेट मत कीजिए, उससे पहले ही उनकी कृपा लीजिए, उनकी ग्रेस लीजिए, बुछे मेरी जो लर्निंग तो यही रही है, कि जहां पर हमें कुछ सीखना है, कुछ गलत हो रहा है और हमें सीखना है, तो हम उसे अराम से सीख सकते हैं और ब्रह्मान्ध हमें पूरा सपोर्ट भी करता है, पर हमें देखना है कि वो सपोर्ट हमें कैसे लेना है, कहां से लेना है, क्योंकि हम सब की जर्नी जो है अलग-अलग है, destination same है destination सबका घर एक ही है ultimately एक्षिवर की उर्जा में ही हम सबने समाज आना है destination same है बट जर्नी अलग है तो इसी लिए आज की इस विडियो में जो मैं healing देने जा रही हूं पहले तो अपना जो mind बहुत ज्यादा विचलित होता है बहुत ज्यादा कोश्चिन मार्क लेकर आता है उसको एक्दम शांत करके यह healing लीजिएगा कोश्चिन मार्क मत लेकर आएगा जितना आप समर्पित भाव से यह healing लेंगे उतना ही यह healing आपको फायदा देगी वो जैसा मैंने बोला Lord, Shani आपको कुछ सिखाना चाहते हैं तो वो आप जैसे ही सीख लेंगे वैसे ही आप promote हो जाएंगे He's such a good teacher कि आप दे अगर पहली class एक example ले रहे हूं कोई बच्चा अगर बहुत ही जल्दी जल्दी teacher जो भी सिखा रही होती है क्लास में बहुत जल्दी जल्दी सीख लेता है तो कई बार उसको फर्स्ट क्लास से फिफ्ट क्लास में promote कर दिया जाता है ये एक example ले रहे हूं उसी तरहां से Lord Shani भी जितनी जल्दी आप सीख लेते हैं धर्म में जो difference है और सत्य आसत्य में उतनी जल्दी ही आपकी प्रोमोशन हो जाती है यहां पर क्लास नहीं है कुछ भी नहीं है यहां पर सिर्फ आप अन्दकार से रोश्नी में जाते हैं वो अन्दकार हमारे अंदर का अन्दकार है बाहर का नहीं है तो इसी उमीद के साथ कि आपका आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा खुशियां रहे पूरी प्रेयर्स है मेरी और शनी देर की कृपा आपके ओपर अनंत कृपा हो और इस हीलिंग को लेजिए पूरे समर्बन के भाव से थेंक यू सो मच पर हीलिंग लेने से पहले आप चाहते हैं कि आपका माइंड अगर कॉश्चिन ना उठाए तो सीधा आप सिर्फ इतना लिखिये मैं समर्बित भाव से इस हीलिंग को ले रही हूं या ले रहा हूं या फिर इस जो मैंने अभी ये सेंटेंस बोला है इससे आप यूनिवर्स में फेज रहे हैं आप सीधा मन ही मन इस सेंटेंस को बोल कर अपने आप से बोल कर जो कि यूनिवर्स में जाएगा नीचे आप येस आई एम रेडी या खाली येस जरूर छोड़ियेगा और भी अगर आप कुछ शेयर करना चाहते हैं अपने एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं तो वो भी जरूर शेयर कीजे बिकरस इससे दूसरों को पता चलता है कि येस इस हीलिंग से हमारी लाइफ में हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा परिवर्थन आया है क्योंकि मुझे तो पता ही है कि आपकी लाइफ में एस हीलिंग से डेफिनेटली परिवर्थन आएगा ही हो सकता है वो परिवर्थन आप कुछ मिंटों में देख पाएं कुछ घंटों में देख पाएं या कुछ दिनों में देख पाएं बट परिवर्तन तो है ही और वैसे भी कितने समय में आप परिवर्तन देखते हैं वो हर इंसान की जोर्नी के ओपर डिपेंड करता है हर इनसान का जो life experience रहा है उसके उपर depend करता है तो अब हम शुरू करने जा रहे हैं healing पर उसके साथ साथ बहुत ही powerful mantra है शनी देव का जिसका meaning सिर्फ उनको thanks कर रहे होगा अगर आप किसी भी भगवान को किसी भी God को किसी भी form में अगर आप पूछते हो या एक formless creator को पूछते हो उनको worship करते हो सिर्फ आप अपने अंदर thanks रखें तो अभी आपकी life में बहुत जादा परिवर्दन आना शुरू हो जाएगा तो ये मेरा अपना personal experience रहा है शनी देव के बारे में Lord Shani के बारे में और आपके साथ मैं ये भी share करना चाहूंगी मैं सिर्फ उनको ये ही बोलती हूँ Okay, मैं ready हूँ मुझे सिखा दो, क्या सिखाना चाहते हो मैं सीखने के लिए बिलकुल तयार हूँ और जब भी मैंने ये बोला है न तो मेरा जो भी challenge आता है नहीं कर रहे हैं, अकेले बैठकर आप एक परिवार में रह रहे हैं तो मेरे मैंने हमेशा उनके साथ मैंने का Lord Shani, Shani Dev Maharaaj जो सिखाना चाहते हो, सिखादो मैं सीखने के लिए तयार हूँ आपका इतना कहना भी आपको universe से support मिलना शुरू हो जाएगा आपको Shani Dev से support मिलना शुरू हो जाएगा So love you all साथ ही साथ जो mantra जिसका meaning तो बहुत ही simple है आप उनकी praise कर रहे हैं Lord Shani की praise कर रहे हैं और उनको thanks कर रहे हैं तो साथ ही साथ आप इस mantra को chant कर सकते हैं और healing भी लीजिए या फिर आप chant करते करते अगर सो भी जाते हैं It is okay कोई problem नहीं है आप अराम से सोए रहे हैं Because आपकी healing तो on रहेगी और जो Lord Shani का mantra है वो भी अपनी पूरी grace आपके उपर देगा और इस video को जादा से जादा लोगों के साथ जरूर शेयर कीजिए ये मेरा energy exchange है तो चीजे मांग भी हो energy exchange में एक अपना mind question mark मतलई है कि ये healing काम करेगी या ने करेगी कि मुझे पता है मेरे experience जो रहे है मुझे पता है ये healing 100% काम करेगी और दूसरा आपको इस video को जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करना है दो चीजे मांग भी है आप से energy exchange में और आप जरूर देंगे आपको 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 blessings to you lip, love, heal अब हम शुरू करते हैं आपको आपको अजए आपको पी tomar एंच आपको नीलान जन समाभासन रवी बुट्रम यमागर्चन छाया मार्तनुड़ संहुतं तं नमामी शनेश्चन नीलान जन समाभासन रवी बुट्रम यमागर्चन छाया मार्तनुड़ संहुतं तं नमामी शनेश्चन नीलान जन समाभासन रवी बुट्रम यमागर्चन छाया मार्तन जडिए अमन्यू टो संगान वद्यू ऑम सबकर्ण व्हुर् transfekững मेहाई तक मूरल जडिए येददे को मुद्यू जडिए न माँ अश्या कोके सबस्राव ये अचक जडिए ये अच्छागरड दॉसे तम्नमामी शनेश्चरम नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमागजम छाया मार्तंडसंभुतं तम्नमामी शनेश्चरम नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमागजम छाया मार्तंडसंभुतं तम्नमामी शनेश्चरम नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमागजम छाया मार्तंडसंभुतं तम्नमामी शनेश्चरम नीलान जन समाभासं रविबुद्धं यमागजं चाया मार्तन ड़संग तम नमामी शनेश्चरम नीलान जन समाभासं रविबुद्धं यमागजं चाया मार्तन ड़संग तम नमामी शनेश्चरम नीलाजन समाभासम रविपुत्रम यमागजम चायामार्तंडसं उत्तं तम्नमामी शनेश्यरम नीलान जन समाभासं रविपुट्रम यमागच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् रविपुद्रम् यमागजम् चाया मार्तनुद्र संभुद्रम् तम् नमामी शनेश्चरम् नीलांजन समाभासं रविपुद्रम् यमागजम् चाया मार्तनुद्र संभुद्रम् तम् नमामी शनेश्चरम् नीलान्जन समाभासम रविपुत्यम यमागजम च्छाया मारतंडसं भुतं तम्नमामी शनेश्यरम नीलांचन समाभासं रविपुत्यम् यमाकरचं छायामार तन्ड-संभुतंतं नमामीषनेश्चरम नीलान जन समाभासं रविपुद्धं यमागर्चं छाया मार्तन्डसंगुतं तम्नमामी शनेश्चरं नीलान जन समाभासं रविपुद्धं यमागर्चं छाया मार्तन्डसंगुतं तम्नमामी शनेश्चरं नीलांजन समाभासं रविपुत्रम यमागजं छाया मार्तंड संभुतं तम्नमामी शनेश्चरम नीलांजन समाभासं रविपुत्रम यमागजं छाया मार्तंड संभुतं तम्नमामी शनेश्चरम नीलान जन समाभासं रविपुत्रम यमागर्चं छाया मार्तनुड़ संभुतं तं नमामी शनेश्चरं नीलान जन समाभासं रविपुत्रम यमागर्चं छाया मार्तनुड़ संभुतं तं नमामी शनेश्चरं नीलान जन समाभासं रविपुत्रम यमागर्चं छाया मार्तनुड़ संभुतं तं नमामी शनेश्चरं नीलान जन समाभासं रविपुत्रम् यमागजं छाया मार्तन रसंगुतं तम्नमामी शनेश्चरम् नीलान जन समाभासं रविपुत्रम् यमागजं छाया मार्तन रसंगुतं तम्नमामी शनेश्चरम् निलाणजन समाभासन रविपुट्रम् यमागच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् रविपुद्धं यमागजम चाया मार्तन डर्संगुद्धं तम नमामी शनेश्चरम नीलान जन समाभासं रविपुद्धं यमागजम चाया मार्तन डर्संगुद्धं तम नमामी शनेश्चरम नीलांचन समाभासं रविपुत्रम् यमागजं छाया मार्तंड संभुतं तम्नमामीशनेश्चं नीलांचन समाभासं रविपुत्रम् यमागजं छाया मार्तंड संभुतं तम्नमामीशनेश्चं नीलान जन्समाभास रड़ी बुठं यमागर्चं छाया मार्तन ड़सागुठं तम्यमाँ शनिष्चंच नीलान जन्समाभास रड़ी बुठं यमागर्चंच छाया मार्तन ड़सागुठं तम्यमाँ शनिष्चंच नीलान जन्समाभास रड़ी बुठं यमागर्चंच छा रविपुट्रम यमागचं चाया मार्तंड संभुतं तम्नमामी शनेश्चरं नीलांजन समाभासं रविपुट्रम यमागचं चाया मार्तंड संभुतं तम्नमामी शनेश्चरं नीलान्य जण समाभासम रविपुत रविधन्यमा कर्चम च्छायामातन सम्थुतन दम्लमानी शनेश्चरम नीलाजन समाभासं डविपुद्धन यमाप्रचं छाया मार्तन डविपुद्धन तं नमामी शनेश्चरं नीलाजन समाभासं डविपुद्धन यमाप्रचं छाया मार्तन डविपुद्धन तं नमामी शनेश्चरं नीलांजन समाभासं रविपुत्रम् यमागचं चाया मार्तंड संभुतं तम्नमानी शनेश्चरम् नीलांजन समाभासं रविपुत्रम् यमागचं चाया मार्तंड संभुतं तम्नमानी शनेश्चरम् Neelacham Samabhasam, Ravipudram Yamagajam, Jach plans for the Neelacham Samabhasam, Ravipudnam Yamagajam, Jach plans for the उनाजना समा भास भान्या मागज़ ज्चानि समा भास भुद्धाव समा भुद्धान दाग नमाकली समेश्चराव निलान्जन समाभासं रविपृत्रम् यमागजं छ्षाया मार्तंड संहुतं तंडमामी शनेश्चरम् निलान्जन समाभासं रविपृत्रम् यमागजं छ्षाया मार्तंड संहुतं तंडमामी शनेश्चरम् निलान्जन समाभासं रविपृत्रम् यमागजं छ्षाया मार्तंड संहुतं तंडमामी शनेश्चरम् निलान जन समा भासं रविबुद्ध्ध्यमा गजम चाया मांतन रसा मुद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् अपने दोनों हादों को अपने अनाहत चक्रा के सामने लेकर आए अपने हाट के सामने लेकर आए और धीरे धीरे रब करेंगे बिना आँखे खुले हुए तुनों हाथों को अपनी आखों पर प्लेस करेंगे रखेंगे सबको अपना धन्यवा देंगे और कुचीक शनों में सिंगिंग बोल की साउंद के साथ आखे खोलेंगे और जब भी आप अपनी आखे खोलेंगे आप हर तरह के सकारात्मक विच्छारों को और सकारात्मक जितनकी को वेलकम करने के लिए पूरी तरह से त्यार होंगे और हर तरह के बदलाव को नोटस कर पाएंगे आने वाले कुछ मिंटों में गंटों में या दिनों में अपने हातों को रिमोफ करेंगे आप तरह तरह आखे खोलेंगे और अपने हाथों को रिमोफ करेंगे अपने हाथों को रिमोफ करेंगे